तो देखिए, जिन फिल्मों से उम्मीद थी कि ये फिल्में बॉक्स ऑफिस पे चलेंगी वो सारी की सारी फिल्मों ने सभी को निराश किया और बुरी तरीके से बॉक्स ऑफिस पे फ्लॉप रही। ऐसे में एक फिल्म ने अभी सभी को सरप्राइज कर दिया है, मतलब एक तरीके से सरप्राइज पैकेज आ चुका है। किसी को इस फिल्म से बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे जरा सा भी सर्वाइव कर पाएगी, लेकिन शानदार कमाई कर रही है फिल्म Zara Hatke Zara Bachke. Vicky Kaushal और Sara Ali Khan हमें देखने को मिल रहा है, ऑडियंस को काफी ज्यादा पसंद आ रही है फिल्म। फिल्म ने पहले दिन साढ़े पाँच करोड़ रुपए का कलेक्शन किया। सेकंड डे के जो अर्ली एस्टिमेट्स आए उसके मुताबिक साढ़े सात करोड़ रुपए का कलेक्शन हासिल किया, यानी कि दोस्तों तेरह करोड़ रुपए फिल्म ने सिर्फ शुरुआती दो दिनों में ही कमा डाले हैं। शानदार तरीके का कलेक्शन, और जिस लिहाज से बॉलीवुड की फिल्में परफॉर्म कर रही है पेंडेमिक के बाद, उस हिसाब से आप देखेंगे तो शानदार जबरदस्त कलेक्शन। अक्षय कुमार की फिल्म आपको सेल्फी याद हो तो सत्रह अट्ठारह करोड़ रुपए उसका लाइफ टाइम कलेक्शन रहा था। उसके अलावा भी कई सारी फिल्में हैं जो एक एक दो दो करोड़ रुपए के कलेक्शन हासिल किए पहले दिन, लेकिन यहाँ शानदार तरीके से पहले दिन तो कलेक्शन अच्छा हासिल किया, सेकंड डे भी शानदार कलेक्शन में ग्रोथ देखने को मिली और थर्ड डे यानी कि आज संडे है, संडे की भी एडवांस बुकिंग शानदार देखने को मिल रही है। पीवीआर, आइनॉक्स, सिनेपोलिस सभी जगहों पे फिल्म काफी अच्छा परफॉर्म कर रही है। तीसरे दिन भी कई सारे आज के एडवांस बुकिंग में ही शोज हाउसफुल हो चुके हैं, तो आज भी फिल्म कहीं ना कहीं लगभग नौ करोड़ रुपए का कलेक्शन हासिल कर रही है और तीन दिनों का जो Total Collection है फिल्म का लगभग बाईस करोड़ रुपए का हो चुका होगा। और इस ग्रॉस कलेक्शन की बात करेंगे तो पच्चीस से छब्बीस करोड़ रुपए का ग्रॉस कलेक्शन फिल्म सिर्फ अपने शुरुआती तीन दिनों में ही कमा चुकी है। और सबसे अच्छे प्लस पॉइंट फिल्म के साथ अब ये है कि फिल्म को देखिए फैमिली ऑडियंस देखने जा रही है, काफ़ी पसंद आ रही है सभी को ये फिल्म, कपल्स वगैरह देखने जा रहे हैं। और सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि सोलह जून से पहले कोई भी बड़ी फिल्म नहीं है। ऐसे में नेक्स्ट वीक भी फिल्म को फ्री रन मिलने वाला और फिल्म जो कमाई कर रही है इसे यदि इसी रफ्तार से चली तो काफ़ी अच्छा कलेक्शन हासिल कर लेगी और ब्लॉकबस्टर का टैग हासिल कर लेगी। फिल्म का आप बजट देखेंगे तो तीस से पैंतीस करोड़ रुपए बजट है, जो कि मुझे लगता है इजीली फिल्म रिकवर कर लेगी। उम्मीद करूंगा जिस तरीके से शुरुआती तीन दिनों में फिल्म ने कमाई की है, वीक डेज में भी इसी तरीके का होल्ड बना के रखे और अच्छी कमाई करे।